नमस्कार दर्शक मित्रों, आज के वीडियो में चर्चा करेंगे ICICI Prudential manufacturing in India fund के बारे में। थीमेटिक कैटेगरी का फंड है तो वीडियो में इस फंड के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। इस फंड के इन्वेस्टमेंट अप्रोच के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे और फंड के करंट पोर्टफोलियो के बारे में भी हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तो आप सभी से अनुरोध रहेगा इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और एक बहुत ही यूनिक फंड है हाई रिस्क इन्वेस्टर के लिए, तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टर तक शेयर जरूर कीजिएगा। सबसे पहले फंड की इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी के बारे में चर्चा करते हैं। तो जैसे कि नाम सजेस्ट कर रहा है, ये फंड मैन्युफैक्चरिंग रिलेटेड सेक्टर में निवेश करेगा और फंड में किसी भी प्रकार की कंपनी में फंड निवेश कर सकता है और फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी large cap, mid cap, small cap, किसी भी सेगमेंट में ये फंड अपना निवेश कर सकता है। इसके साथ साथ ये फंड सब थीम में भी निवेश कर सकता है। मैन्युफैक्चरिंग अगर आप देखें, export oriented manufacturing, domestic consumption और कैपेक्स मैन्युफैक्चरिंग में भी ये फंड अपना निवेश कर सकता है। तो ज़्यादातर अगर आप देखें तो मैन्युफैक्चरिंग रिलेटेड जो कंपनियां हैं भारत के अंदर, उसमें ये फंड निवेश करेगा। और जैसे कि हम जानते हैं मेक इन इंडिया एक बहुत ही बड़ी थीम आने वाले समय के अंदर उभर के आ सकती है। तो उसमें अगर आप देखें कई सारी भारत की जो कंपनियां हैं उनको बेनिफिट मिल सकता है और ऐसी कई सारी कंपनियों के अंदर भी ये फंड अपना निवेश कर सकता है। तो चर्चा करते हैं फंड के करंट पोर्टफोलियो के बारे में। सबसे पहली कंपनी है बीपीसीएल, एक बहुत ही बेहतरीन पीएसयू कंपनी है, इसका डिसइन्वेस्टमेंट भी होने वाला है, तो ये एक बहुत बड़ी थीम बन सकती है। उसके बाद है रिलायंस इंडस्ट्री, भारत की सबसे बड़ी कंपनी है, यहाँ पे भी 7.2 प्लस का एलोकेशन दिया गया है। भारत की सबसे बड़ी कंस्ट्रक्शन की कंपनी लार्सन एंड टुब्रो, यहाँ पे 6.5 प्लस का एलोकेशन दिया गया है। उसके बाद है ग्रासिम, अल्ट्राटेक सीमेंट की होल्डिंग कंपनी है और इसके अलावा कंपनी का खुद का भी बिजनेस है, यहाँ पे भी 4.7 प्लस का एलोकेशन दिया गया है। उसके बाद है अपोलो टायर्स, तकरीबन साढ़े चार प्लस का एलोकेशन यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद है एनटीपीसी, ये एक बहुत ही अंडर वैल्यू शेयर है, यहाँ पे भी तकरीबन चार प्लस का एलोकेशन फंड मैनेजर ने दिया है। Cummins India capital goods segment में काम करने वाली एक बहुत ही बेहतरीन कंपनी है, 3.7 प्लस का एलोकेशन यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद है स्टील सेक्टर की कंपनी हिंडाल्को, यहाँ पे साढ़े तीन प्लस का एलोकेशन दिया है। वर्धमान टेक्सटाइल, टेक्सटाइल सेगमेंट की एक बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी कंपनी है और करंटली टेक्सटाइल थीम भी चल रही है, तो यहाँ पे भी 3.3 प्लस का एलोकेशन दिया गया है। उसके बाद है अल्केम लेबोरेटरी, केमिकल सेक्टर की एक बहुत ही बेहतरीन कंपनी है, मल्टी बैगर ये शेयर रहा है पिछले एक साल के अंदर, यहाँ पे भी तीन प्लस का एलोकेशन दिया है। उसके बाद है यूनाइटेड बेवरेज, यहाँ पे 2.6 प्लस का एलोकेशन दिया है। उसके बाद है टाटा केमिकल, टाटा ग्रुप की एक बहुत ही बेहतरीन केमिकल की कंपनी, और ये कंपनी अगर आप देखें यहाँ से इलेक्ट्रिक व्हीकल के बैटरी सेगमेंट में भी अपना बिजनेस एक्सपांड करने वाली है, तो ये भी अगर आप देखें मेक इन इंडिया का एक बहुत ही बड़ा प्लेयर बन सकता है, यहाँ पे 2.4 प्लस का एलोकेशन दिया है।
उसके बाद अगेन टाटा ग्रुप की एक दिग्गज कंपनी टाटा स्टील 2.4 प्लस का एलोकेशन दिया है। कार्बोरेंडम यूनिवर्स एक कैपिटल गुड्स सेगमेंट में काम करने वाली कंपनी है, 2.2 प्लस का एलोकेशन यहाँ पे दिया है। वेदांत एक बहुत ही डाइवर्सिफाइड मेटल सेगमेंट में काम करने वाली कंपनी 2.2 प्लस का एलोकेशन यहाँ पे दिया है। सीमेंस एक बेहतरीन कैपिटल गुड कंपनी है, दो प्लस का एलोकेशन यहाँ पे दिया गया है। त्रिवेणी टर्बाइन ये भी कैपिटल गुड सेगमेंट में काम करने वाली बेहतरीन कंपनी है, दो प्लस का एलोकेशन यहाँ पे भी दिया गया है। नेस्ले में दो प्लस का एलोकेशन है। डॉक्टर रेड्डीज फार्मा सेक्टर की एक दिग्गज कंपनी, दो प्लस का एलोकेशन यहाँ पे दिया गया है। आईओसी में 1.8 प्लस का एलोकेशन दिया है। टीवीएस मोटर यहाँ पे 1.7 प्लस का एलोकेशन दिया है। मारुति सुजुकी में 1.6 प्लस का एलोकेशन है। अजंता फार्मा यहाँ पे 1.5 प्लस का एलोकेशन है और एचपीसीएल में 1.5 प्लस का एलोकेशन है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं ज़्यादातर मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां हैं और यहाँ पे कोई भी फाइनेंस की कंपनी नहीं रहेगी। तो एक बहुत ही बेहतरीन डाइवर्सिफाई मैन्युफैक्चरिंग रिलेटेड पोर्टफोलियो है जिसमें आप आने वाले तीन से पाँच साल के लिए निवेश कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ से अगर आप देखें आने वाले दो तीन सालों के अंदर मैन्युफैक्चरिंग एक बहुत ही बड़ा सेक्टर उभर के आ सकता है। कैपिटल गुड साइकिल वापस आ रही है और जैसे ही ये जो कोविड का क्राइसिस खत्म होगा उसके बाद भारत में एक बहुत ही बड़ा इन्वेस्टमेंट हो सकता है। तो उसमें कई सारी जो कंपनियां आपने यहाँ पे देखी उसको फायदा मिल सकता है। तो ये फंड यहाँ से आपको आने वाले दो तीन सालों के अंदर एक बहुत बड़ा रिटर्न बना के दे सकता है। तो करंटली अगर आप देखें 96% इक्विटी में एलोकेशन दिया गया है और एक फोकस पोर्टफोलियो है, 47 कंपनियां ही हैं पोर्टफोलियो के अंदर। टॉप 10 कंपनियों में एलोकेशन है 51% का। और अगर आप देखें वैल्यूएशन के हिसाब से भी इस पोर्टफोलियो का एवरेज पी रेशियो 19 का है और average price to book ratio 1.9 का है। तो वैल्यूएशन भी बहुत ही कंफर्टेबल है पूरे के पूरे पोर्टफोलियो का। और एवरेज मार्केट कैप इस पोर्टफोलियो का है तकरीबन एक लाख छः हज़ार करोड़ के आसपास का। ICICI Prudential manufacturing in India fund current NAV है 14.44 का और क्योंकि थीमेटिक कैटेगरी का फंड है तो इसमें रिस्क ज़्यादा रहेगा। फंड मैनेजर अगर आप देखें अनीस जो 25 साल का एक्सपीरियंस रखते हैं तो एक बहुत ही बड़े एक्सपीरियंस फंड मैनेजर हैं आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल के। 2018 में इस फंड को लॉन्च किया गया था, तब से अब तक अगर आप देखें फंड ने तकरीबन 46 परसेंट का रिटर्न बना के दिया है। छोटा आयु में फंड का तकरीबन 580 करोड़ का, तो इसको मैनेज करना भी फंड मैनेजर के लिए ईजी रहेगा। किसी भी कंपनी में एंट्री एग्जिट बहुत ही क्विकली फंड मैनेजर ले सकते हैं। जब से ये फंड लॉन्च हुआ है तब से अब तक तकरीबन 16 प्लस के सी ए जी आर से फंड ने आपको रिटर्न बना के दिया है। और आगे भी अगर आप देखें ये फंड आने वाले दो तीन सालों के अंदर एक मल्टीफोल्ड ग्रोथ आपको बना के दे सकता है। आप इसमें एस I P कर सकते हैं तीन पाँच साल की, या आप एस टी पी के माध्यम से भी आने वाले छः महीने के अंदर इसमें धीरे धीरे अपना कैपिटल डिप्लॉय कर सकते हैं। और आने वाले तीन सालों के अंदर ICICI Prudential manufacturing in India fund आपको एक बहुत ही बेहतरीन रिटर्न बना के दे सकता है। तो अगर दोस्तों आपको इस फंड में निवेश करना हो या आपको और जानकारी प्राप्त करनी हो तो आप हमें दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। एक बेहतरीन फंड है जिसके बारे में चर्चा नहीं होती है, तो आप सभी से अनुरोध रहेगा कि इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब न किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि जब भी हमारा नया वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you for watching.